लोहु पुरुष के नाम से प्रसित सरदार बल्ला भाई पर टेल की 144 सी जन्थी को देश भर में राष्ट्री एक्ता दिवस के रूप में मनाया गया शिम्ला बेबी राष्ट्री एक्ता दिवस के मौके पर कारीक्रम का आयोजन किया गया जहां शिक्षामंती सुरेश भादवाज ने एक्ता की शपत दिलाई जिसके बाद एक्ता दौड का आयोजन किया गया जिसमें शिम्ला चहर के विभिन स्कूलों के बच्चों ने भाग दिया शिक्षमन्ती सुरेश भादवाज ने रिजमेदान से एक्ता दोड को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इस मौके पर सुरेश भादवाज ने कहा कि सरदार पटेल ने देश को एक्ता और अखंटा का संदेश दिया है पटेल ने देश के 522 यास्तों को इकठा करके एक राष्ट भारत का निर्मान किया पटेल का जिस तरह का योगदान देश को एक्ता में बानने के लिए था उस तरह से पटेल को सम्मान नहीं मिला था लेकिन आने वाली पीडी को उनके योगदान को समझ सके उसकी लिए इस तरह की कारिकरम जरूरी है टूरी हम ऐस हो सचल सके खासे और हो वीड्य कारिकर मेंदा करणा की कार हुदा खासे मतशल समय हुगे ह presence कारा हो चाहम है आना गोगदान तोंके आने सके आने एकिसा लाभाी से szcz़ो से चाहिए है कि इस्था से शपत लेता हूं कि मैं राष्ट की एक्ता अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वेम को समर्पित करूँगा और अपने देशवासियों के लिए ये संदेश फ्यलाने का भी बफसक प्रितन करूँगा मैं ये शपत अपने देश की एक्ता की भावना से इन की दूर दर्शिता एवम कार्यों द्वाता बनाया जा सका करते रहते हैं लेकिन कुछ मैंसे मैं यह देख रहा हूं कि हमारे हिमाचल की इतिहास के बारे में जानकारी नहीं कि रहे हिमाचल क्या था या हमारे महापुर्ष्वों का जिन्हों ने सुप्तनतर संग्राम में जो है वह भाग लिया उससे पहले के जो हमारे सुप्तनतर संग्राम का इनका के बारे में ठीक धीरे-धीरे जानकारी स्रक्वान कौंत हो जानतर इसलिए इन सारे विज्वों पर हमारेel में परतनर संग्राम के प्रॉपर पर्स्पेक्टिव में जो है किया जाए इसकी लिए शक्षाबूर्ट को भी हमने कहा है वसक्षाबिभाग को भी इस तिस्तिच में कांग करने के लिए सब्सक्राइब कांगर्स के अधिवेशन के उन्होंने अधिक्षता की तो उसमें वो हमेशा जो है वो भीला और पुरुष्क की बराबरी की बात जो है वो उससमाई से खिया करते और आम छोटे जो ग्रीब व्यक्ति है किसान है उनके लिए वो प्रारंब से ही जो है वो काम करते रहें अधात 1928 में पहली बार वो राजनितिक चित्र में सुतंतर दस्क्राम में कुदे ही सुक्षिसान आंदोलों के तार्म तो इसलिए वो बहु आयामी प्रशिवा के धनी थे आज जो हिंदुस्तान का जो एक प्रशास्निक धाचा भी बनावा है वो भी प्रशास्निक धाचा जो है वो वदस्तूर काम करता रहता है तो यह बहुत नहीं दिवस है आदर्निया प्रधान मंतरि नेंदर बूदी जी ने इसी बात को ध्यान में रखते हुए गुजरात में स्टैची ऑफ यूरिटी भी बनाया है जो 180 फीट उची जो है प्रतीमा है जोनिया कि सबसे मुची प्रतीमा है